Hello friend, welcome my video friend. आज के इस वीडियो में मैं बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही यूनिक स्लिप की डिज़ाइन, कटिंग और Stiching के साथ बताऊंगी। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, एंड तक देखें। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और शेयर करें। और फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड कर ली हुई है फैन। और इसके बाद हमें लाइन ड्रॉ करनी है। तो किस तरीके से करनी है फैन, अगर आपको स्लिप की कटिंग नहीं आती है तो आप इस तरीके से नॉर्मल स्लिप की कटिंग जो है फैन कर सकते हो। मैंने यहाँ पे लंबाई दस इंच ली हुई है फैन, देख सकते हो आप। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग जितना आपको लंबाई पसंद है फैन उतना ले लें। और इसके बाद जो है फैन मैंने यहाँ पे साढ़े तीन इंच ले ली हुई है साइड से नीचे से। और इसके बाद इस तरीके से गोलाई में देते हुए लाइन ड्रॉ कर ली हुई है फैन। अगर आप नॉर्मल स्लिप बनाते हो फैन उसमें आप अढ़ाई से तीन इंच नीचे से ले फैन और उसके बाद गोलाई में देते हुए लाइन ड्रॉ कर ले। इसके बाद जो है फैन मैंने मोहरी से मोहरी की फोल्ड फोल्ड करते हुए ले ली हुई है। और इसके बाद दो इंच मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक ली हुई है फैन। अब इसके बाद जो है हमें कटिंग कर लेनी है और सेम इसी तरीके से लाइनिंग की भी फैब्रिक को कटिंग कर लेनी है फैन। तो देख सकते हो मैं यहाँ पे कटिंग कर रही हूँ फैन। तो ये मेरी कटिंग हो गई है फैन। अब मैं इसे बीचों बीच से कटिंग करते हुए और इसके बाद जो है फैन मैंने इसे अच्छे से सेट कर दी हुई है। और नीचे से हमारी इस तरीके से मैंने ढाई इंच लंबाई ले ली हुई है और डेढ़ इंच इस तरीके से इसकी चौड़ाई ले ले रही हूँ फ्रेंड, देख सकते हो। ये हम अपनी डिज़ाइन बनाएंगे स्लिप पे और इस तरीके से मैंने राउंड शेप दे दी हुई है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे गुलाई दे दे रही हूँ, राउंड शेप दे दे रही हूँ फ्रेंड, देख सकते हो आप। आपको अगर ज़्यादा रखनी है तो आप ज़्यादा भी रख सकते हो फ्रेंड, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग। मुझे ज़्यादा फैली हुई नहीं चाहिए, मुझे नॉर्मल चाहिए। इसमें भी बहुत ही अच्छी खासी हमारी डिज़ाइन बन के रेडी हो जाएगी। और इसके बाद मैंने सेम यहाँ पे लाइनिंग की भी फैब्रिक कटिंग कर ली हुई है फ्रेंड, देख सकते हो आप। अब इसके बाद लाइनिंग की फैब्रिक नीचे है और मैंने मेन फैब्रिक ऊपर रख दी हुई है। और इसके बाद जो है फ्रेंड नीचे की हमारी भाग पूरी जितनी है हमें सिलाई लगा लेनी है, इस तरीके से स्टिच कर लेनी है पूरे को, देख सकते हो आप। तो ये पूरा मैं स्टिच कर ले रही हूँ फ्रेंड। और इसके बाद जो है फ्रेंड जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक आपको लगे उसे आप कटिंग करके निकाल दें नीचे से। और इसके बाद जो है फ्रेंड छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे गोलाई में इस तरीके से, ताकि अच्छे से फिनिशिंग आए। और इसके बाद जो है फ्रेंड इस तरीके से इसे हम सीधा कर लेंगे, देख सकते हो आप। इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप फ्रेंड डिजाइनर स्लिप बना सकते हो। तो यहाँ मैंने सीधा कर दी हुई है फ्रेंड। अब इसके बाद ऊपर से मैं एक और सिलाई लगा के इसे अच्छे से सेट कर लूँगी इस तरीके से, देख सकते हो आप।
तो यहाँ मैंने सिलाई लगा दी हुई है फ्रेंड और इसके बाद जो है हमें इसमें डिज़ाइन करनी है। तो डिज़ाइन हमें क्या करनी है फ्रेंड, डिज़ाइन बनाने के लिए मैं यहाँ पे डोरी बनाऊंगी फ्रेंड। तो डोरी मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच चौड़ाई पट्टी की कटिंग कर ली हुई है और इसे हमें स्टिच कर लेनी है, डोरी बना लेनी है फ्रेंड। तो इसकी मैं डोरी बना लूँगी। तो मैंने डोरी बना दी हुई है फ्रेंड और इसे मैं डेढ़ इंच में कटिंग कर दी हूँ। और इसके बाद जो है फ्रेंड कटिंग करने के बाद हमें डबल फोल्ड करते हुए इस तरीके से पूरे गोलाई में हमें इस तरीके से अच्छे से सेट करते हुए सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड। अगर आप दूरी दूरी पे रखना चाहते हो, अगर आप गैप रखना चाहते हो फ्रेंड तो गैप देते हुए लगा ले। मैं यहाँ पे गैप नहीं दी हूँ, बिल्कुल सटाते हुए मैं यहाँ पे पूरे में फ्रेंड गोलाई में जो है डोरी अपनी अटैच कर लूँगी डबल फोल्ड करते हुए। तो देख सकते हो फ्रेंड मैंने पूरे पे जो है स्टिच कर ली हुई है। और इसके बाद जो है फ्रेंड जो मार्केट में डोरी आती है जिसे हम ब्लाउज में लगाते हैं वो मैंने ले ली हुई है। और इसे इस तरीके से एक सेट सेफ्टी पिन मैंने ले ली हुई है फ्रेंड और इसे इस तरीके से इसके अंदर में डालते हुए पूरे में निकाल लूँगी। देख सकते हो आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से आप कर सकते हो। तो इसे मैंने निकाल दी हुई है फ्रेंड, पूरे में मैंने सेट कर दी हुई है। और इसके बाद जो है फ्रेंड फ्रेंड इस पर मैं लेस अटैच कर लूँगी जिससे कि हमारी स्लीव जो है फ्रेंड और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगी। तो मैंने यहाँ पे अटैच कर दी हुई है फ्रेंड, देख सकते हो आप। इसके बाद मैं यहाँ पे गांठें लगा दे रही हूँ इस तरीके से। और इसके बाद मैं यहाँ पे फ्रेंड लटकन बनाऊँगी जिससे कि हमारी स्लीव जो है फ्रेंड और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगेगी। तो मैंने यहाँ पे चौड़ाई में फैब्रिक कटिंग कर ली है, इसे फोर फोल्ड कर दी हुई है फ्रेंड। और इसके बाद मैं यहाँ पे दो दो इंच पे लाइन ड्रॉ कर ले रही हूँ इस तरीके से। इसे मैं गोलाई में कटिंग कर लूँगी फ्रेंड, इस तरीके से गोलाई में मैं कटिंग कर लूँगी, देख सकते हो आप। तो मैंने यहाँ पे गोलाई में कटिंग कर ली हुई है फ्रेंड। अब ये इस तरीके से मैं इसे एक दूसरे के ऊपर रखते हुए गोलाई के साइड मैं स्टिच कर लूँगी। तो इस तरीके से मैं गोलाई के साइड सिलाई लगा दी हूँ फ्रेंड। अब इसे सीधा कर देंगे, देख सकते हो आप। तो इसे मैंने सीधा कर दी हुई है। और इसके बाद जो है फ्रेंड इसके ऊपर लेस अटैच करेंगे। तो ये मैंने लेस ले ली हुई है फ्रेंड, जो हमने स्लिप पे अटैच की है फ्रेंड वही लेस है। तो इस पर भी मैं गोलाई के तरफ ये लेस जो है अटैच कर लूँगी। ये ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल ये हमारी लटकन लगती है फ्रेंड बनने के बाद। तो यहाँ मैंने लेस जो है फ्रेंड अटैच कर दी हुई है, देख सकते हो आप। अब इसके बाद हमें इस तरीके से डोरी को रखते हुए साइड में स्टिच कर लेनी है।
तो देख सकते हो फ्रेंड, ये हमारी लटकन भी रेडी हो गई है। अब इसे हम एक्स्ट्रा फैब्रिक कटिंग करने के बाद सीधा कर देंगे। तो देख सकते हो फ्रेंड, कितनी ब्यूटीफुल ये हमारी लटकन बन के रेडी है। सेम ऐसी ही मैं दूसरी भी लटकन रेडी कर दूंगी इस तरीके से रखते हुए, साइड में सिलाई लगाते हुए इसे भी हम बना लेंगे फ्रेंड। तो दोनों लटकन हमारी रेडी हो गई है फ्रेंड। आप चाहो तो इस पर दो तीन लेयर भी लगा सकते हो, पर मुझे ऐसी ही ये बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। तो आपको कैसी लगी मेरी वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और प्लीज़ लाइक कर ले वीडियो को, शेयर करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thank you.